दोस्तों नमस्कार, आपका स्वागत आपके अपने YouTube चैनल में। राजस्थान मौसम की जानकारी सबसे पहले प्राप्त करने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें। राजस्थान में आ रही है काली आंधी, मौसम विभाग की चेतावनी, सब काम छोड़ देखें। Rajasthan weather अपडेट, आज राजस्थान के इन जिलों में हो सकती है बारिश। मौसम विभाग ने जारी किया येलो अलर्ट। मौसम विभाग की माने तो आज 14 अप्रैल रविवार जयपुर, अजमेर, टोंक, अलवर, जोधपुर, पाली, जैसलमेर, चूरू, सीकर, नागौर, बीकानेर, झुंझुनू, भरतपुर और धौलपुर के साथ आसपास के इलाकों में बादल गरजने के साथ तेज हवा और हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने चेतावनी दी है कि मेघगर्जन के समय सुरक्षित स्थान पर रहें, पेड़ों के नीचे खड़े ना हों। प्रदेश के 28 जिलों में आज येलो अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की ओर से इन जिलों में तेज हवाओं के साथ बारिश की संभावना जताई गई है। इसके साथ ही तीन स्थानों पर आकाशीय बिजली भी गिर सकती है। मौसम विभाग के अनुसार अजमेर, अलवर, भरतपुर, भीलवाड़ा, बूंदी, चित्तौड़गढ़, दौसा, धौलपुर, जयपुर, झुंझुनू, करौली, कोटा, राजसमंद, सवाई माधोपुर, सीकर, सिरोही, टोंक, उदयपुर, बाड़मेर, बीकानेर, चूरू, हनुमानगढ़, जैसलमेर, जालौर, जोधपुर, नागौर, पाली और श्रीगंगानगर में रियल अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा अन्य जिलों में सामान्य स्थिति बताई गई है। बांसवाड़ा, डूंगरपुर, झालावाड़, प्रतापगढ़ में मौसम विभाग की ओर से कोई अलर्ट जारी नहीं किया गया है। इन जिलों में मौसम सामान्य रहेगा। प्रदेश में पश्चिमी विक्षोभ का बड़ा असर देखा जा रहा है। इस नए पश्चिमी विक्षोभ ने पूरे प्रदेश का मौसम बदलकर रख दिया है। दो तीन दिन पहले गर्मी थी और तेज धूप थी, जिसकी वजह से तापमान में बढ़ोतरी दर्ज की जा रही थी। लेकिन पश्चिमी विक्षोभ के कारण मौसम ऐसा बदला कि तापमान को धो डाला। लोगों को तेज गर्मी से अचानक राहत मिल गई है। पश्चिमी विक्षोभ के चलते शनिवार को प्रदेश के कई जिलों में बारिश हुई। सर्वाधिक बारिश बीकानेर में 13 एमएम दर्ज की गई। इसके अलावा अजमेर, पिलानी, फलोदी, चूरू, जैसलमेर और फतेहपुर सहित कई स्थानों पर शुक्रवार को बारिश हुई।